नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ भरवा tinde ki recipe. फ़िलहाल सब्जियों में टिंडे का बहुत ही अच्छा सीजन चल रहा है और ये काफ़ी पौष्टिक होते हैं। पर होता क्या है कि टिंडे का नाम सुनते ही सब इसे इग्नोर कर देते हैं और इसे खाने से आनाकानी करते हैं। लेकिन आज मैं आपको इस तरीके से tinde ki sabji बनाना बताऊंगी, जिसे बनाकर यदि आपने एक बार किसी को खिला दिया तो वो बार-बार आपसे ये सब्जी बनवाएगा। तो चलिए सब करें टिंडे खाने की डिमांड, बनाते हैं ऐसी सब्जी लाजवाब। भरवा टिंडे बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होंगे टिंडे। तो मैंने 300 ग्राम टिंडे अच्छे से धोकर साफ़ कर लिए हैं। अब ये जो टिंडे हैं वो हमें मीडियम साइज़ के लेने हैं या फिर छोटी साइज़ के लेने हैं, क्योंकि यदि आप ज़्यादा बड़े टिंडे का इस्तेमाल करेंगे तो वो पके हुए होते हैं, तो वो खाने में अच्छे नहीं लगते हैं, उनमें जो बीज होते हैं वो बड़े होते हैं। अब इन टिंडों को एक चाकू की सहायता से हम ऐसे ऊपर से हल्का हल्का सा छील लेंगे। ज़्यादा नहीं छीलना है और ना ही छीलते वक्त पीलर का इस्तेमाल करना है, वरना इनकी बहुत ही मोटी लेयर ऊपर से उतर जाएगी तो फिर टिंडे में कुछ बचेगा ही नहीं। तो बस सारे टिंडे छील करके मैं ऐसे ही तैयार कर लूँगी। एक बार पानी में डालकर इन्हें धो लेते हैं। अब क्योंकि हमें भरवा टिंडे बनाने हैं तो इसके लिए टिंडों के अंदर एक कट लगाएंगे। तो बस दो कट हमें लगाने हैं, तो एक कट ऐसे लगा देंगे और एक कट ऐसे लगा देंगे। तो इस तरह से इसका जो मुंह है वो खुल जाएगा। जो मसाला वगैरह स्टफिंग वगैरह हम इसमें भरेंगे बहुत ईजीली इसमें आ जाएगी। तो सारे टिंडों पर मैंने इसी तरह से कट लगाकर तैयार कर लिया है। अब जो इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट है वो है ये मसाला, जो हम फ्रेश ही बनाकर तैयार करेंगे। इसे किसी भी तरह की भरवा सब्जी में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन में डालेंगे दो चम्मच साबुत धनिया, साथ ही ऐड करें इसके अंदर एक चम्मच सौंफ। तो सारे मसाले मैं साबुत ही इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन यदि इनमें से आपके पास कुछ पाउडर मसाले हैं तो आप पाउडर मसालों का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चम्मच जीरा मैंने ऐड कर लिया है। साथ ही डालेंगे 10 से 12 काली मिर्च और 6 से 7 लौंग डालेंगे और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का डालकर सारे मसालों को लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। तो ये जो ताज़ा मसाला बनाकर हम तैयार करते हैं वो इस सब्ज़ी के टेस्ट को काफ़ी बढ़ा देता है। मसाले अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, बहुत ज़्यादा कलर इनका चेंज नहीं करना है। अच्छी खुशबू इसमें से आने लगी है। तो गैस का फ्लेम ऑफ करके अब एक चम्मच कसूरी मेथी डालकर इसे भी कुछ देर पैन में ऐसे हिला लेते हैं। कसूरी मेथी बहुत ही सॉफ्ट होती है तो जल्दी से इस गर्म पैन में खड़े मसालों के साथ ही ये पक जाएगी। तो ये मसाला हमने तैयार कर लिया है रोस्ट करके। इसे ग्राइंडर जार में डालकर अच्छे से ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद कोर्सली ग्राइंड करेंगे।
तो इन मसालों का दरदरा पाउडर बनाकर तैयार कर लें। अब इन्हीं मसालों में कुछ पाउडर मसाले हम और ऐड करेंगे, जिसमें लेंगे एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लेंगे आमचूर का पाउडर। इससे बहुत ही अच्छा खट्टापन मिलेगा सब्जी को, तो टेस्ट अच्छा आएगा। स्वाद के अनुसार नमक डालकर सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी मसाला बनकर तैयार है। आप किसी भी तरह की भरवा सब्जी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम काटे हुए टिंडे लेंगे और टिंडे को ऐसे थोड़ा सा खोल लेते हैं ताकि मसाले इसीलिए इसके अंदर आ जाएं। तो बस मसाले ऐसे अच्छे से भर लेंगे। अब ज़्यादातर हम क्या करते हैं कि इन मसालों को भरकर फिर डायरेक्ट ही कढ़ाई में इन्हें शैलो फ्राई करते हैं। तो उससे क्या होता है, क्योंकि ये मसाले ड्राई हैं तो बहुत ही जल्दी से जल जाते हैं और टिंडे इतनी जल्दी से पक नहीं पाते हैं। तो इसके लिए आज हम दूसरा तरीका अपनाएंगे जिससे इसकी पौष्टिकता भी बरकरार रहेगी और मसाले जलेंगे भी नहीं। इसके लिए मैंने एक स्टीमर प्लेट ले ली है। आप कोई भी नॉर्मल प्लेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो या किसी भी पैन या कढ़ाई में वो फिट आ जाए। इधर दूसरी तरफ मैंने कढ़ाई के अंदर दो गिलास पानी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। तो इसमें हम इन टिंडों को स्टीम करेंगे। अब स्टीम करने से हमें ये फ़ायदा होगा कि जो टिंडे हैं वो बहुत ही अच्छे सॉफ्ट कुक हो जाएंगे, ज़्यादा तेल में हमें इन्हें फ्राई नहीं करना पड़ेगा। और दूसरा जो मसाला हमने इनके अंदर भरा है वो अच्छे से स्टीम होकर फूल जाएगा। तो जब हम इन टिंडों को शैलो फ्राई भी करेंगे तो ये जलेंगे नहीं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। पंद्रह मिनट के बाद मैंने इन्हें चेक कर लिया है तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर जो मसाले हैं उनका कलर काफ़ी अच्छा हो गया है, साथ ही ये काफ़ी अच्छे से स्टीम होकर फूल गए हैं और टिंडे थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। तो लगभग 50 टू 60 परसेंट टिंडे हैं वो पक चुके हैं। आगे हम ग्रेवी में इन्हें पका लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई के अंदर तेल गरम कर लेते हैं। आपको जो भी तेल पसंद हो आप उस तेल का इस्तेमाल करके ये tinde ki sabji बना सकते हैं। मैं यहाँ पर ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इन टिंडों को हम शैलो फ्राई कर लेंगे। तो एक साथ ज़्यादा टिंडे ना डालकर मैं दो बैचेस में इन्हें शैलो फ्राई कर लूँगी। तो थोड़ा सा शैलो फ्राई करके लेते हैं ना तो सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आएगा। नहीं तो आप डायरेक्ट ग्रेवी में भी इन टिंडों को डाल सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये स्टीम किए हुए हैं और 50 टू 60 परसेंट पक चुके हैं। तो बस हल्की सी गोल्डन लेयर आ जाए तब तक ही इन टिंडों को पकाएंगे। और टिंडों को पकाते समय यानी तेल में फ्राई करते समय ज़्यादा नहीं चलाना है, वरना इन टिंडों का सारा मसाला इस तेल में ही निकल जाएगा। तो इस तरह हल्के हाथों से चलाते हुए हम शैलो फ्राई कर लेते हैं इन्हें। तो बढ़िया से दो बैचेस में मैंने इन टिंडों को शैलो फ्राई कर लिया है। अब इसी तेल के अंदर हम बाकी चीज़ें भी पका लेंगे। तो टिंडे हम साइड में रख देते हैं और सबसे पहले इसके अंदर डालेंगे एक तेज़ पत्ता, दो चुटकी डालेंगे इसके अंदर हींग, और अब इसमें हम एक बड़ी साइज़ का एकदम फाइन कटा हुआ प्याज डालकर इसे भी कुछ देर के लिए पका लेते हैं। तो यहाँ पर प्याज को मैंने हैंड चॉपर में एकदम बारीक काट कर लिया है। आप चाहें तो इसका दरदरा पेस्ट बनाकर फिर उसे पका सकते हैं। तो यहाँ पर प्याज को लगभग मैंने एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लिया है। फिर इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। साथ ही ऐड करेंगे इसके अंदर एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और प्याज के साथ इन्हें भी पका लेते हैं ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएँ। तो एक से डेढ़ मिनट में प्याज, अदरक, लहसुन सब अच्छे से पक चुके हैं। तो अब इसमें डालेंगे हम टमाटर। तो यहाँ पर दो बड़ी साइज़ के मैंने टमाटर ग्राइंडर जार में पीस करके लिए हैं, तो ये डाल लेते हैं। तो टमाटर को पीस करके डालने से ग्रेवी का टेक्सचर बड़ा ही अच्छा आता है। थोड़ा सा मैंने नमक भी ऐड कर लिया है ताकि सारे मसाले वगैरह, प्याज, टमाटर सब अच्छे सॉफ्ट कुक हो जाएँ। लेकिन नमक को ध्यान रखते हुए ही डालें क्योंकि ऑलरेडी जो हमने मसाला तैयार किया है उसमें हम नमक डाल चुके हैं। दो से तीन मिनट में पेस्ट अच्छे से पक करके तैयार हो चुका है। तो अब बारी आती है इसमें एक सीक्रेट चीज़ डालने की बारी, जो हम सबका प्यारा है और हमारी किचन का राज दुलारा है। तो ये है आलू। तो यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू लिया है और इस कच्चे आलू को इस तरह से ग्रेट करके डालें और फिर देखिए इस आलू का कमाल। एक तो इस सब्जी का टेस्ट पूरी तरीके से बदल जाएगा और दूसरा जो इसकी कंसिस्टेंसी होगी, थिकनेस होगी, वो भी इतनी बढ़िया आएगी कि किसी भी रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी को भी ये फेल कर देगी। तो इस तरह से मैंने कच्चा आलू ग्रेट करके डाला है। साथ ही क्योंकि हमने मसाला ज़्यादा बनाया था ताकि आगे हमें इसमें और ज़्यादा पाउडर मसाले ना डालने पड़े, तो वो सारा मसाला इसी स्टेज पर डाल दें क्योंकि हमें ग्रेवी में भी मसालों का अच्छा टेस्ट चाहिए। दो से तीन मिनट सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे तो देखिए कैसा बढ़िया सा लटपटा मसाला बन कर के तैयार हो चुका है। और अब इसमें हम डालेंगे गर्म पानी ताकि हमारी सब्जी का कलर भी चेंज ना हो, कुकिंग प्रोसेस स्लो ना हो और फटाफट से ये सब्जी बन करके तैयार हो जाए। कवर करके एक बढ़िया सा बॉयल मैं इसमें आने दूंगी और जैसे ही बॉयल आ जाएगा इसमें ये जो तले हुए टिंडे हैं वो भी डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इन टिंडों को अब इस ग्रेवी में पका लेंगे। तो बहुत ही अच्छे से इस ग्रेवी में ये सारे टिंडे कोट हो जाएंगे और जब आप इन टिंडों को खाएंगे इस तरह की ग्रेवी के साथ तो यकीन मानिए इतना अलग और अच्छा टेस्ट आएगा कि आपको लगेगा ही नहीं कि आप tinde ki sabji खा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जो आलू हमने इसमें डाला है वो कितने अच्छे से इस सब्जी में मिक्स हो गया है और क्योंकि हमने ग्रेट करके बाद में इसे डाला है तो उसका जो टेक्सचर है वो भी इसमें बरकरार है, जो इस सब्जी को बहुत ही अच्छा लुक भी देता है। तो उबले हुए आलू को मैश करके या फिर उबले हुए आलू का इस्तेमाल नहीं करना है, कच्चे आलू को इस तरह से ग्रेट करके ही डालें, तभी इस सब्जी का असली टेस्ट और टेक्सचर आएगा।
सब्जी बनकर हमारी तैयार है और आप देख सकते हैं कि ये भरवा टिंडे देखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं। अपनी शेप भी ये मेंटेन किए हुए हैं और इनका कलर भी बहुत अच्छा है। और देखिए बिल्कुल भी कच्चे नहीं हैं, जैसे ही हम चम्मच लगा रहे हैं फटाफट से ही ये ऐसे कट रहे हैं। अच्छे से सारा मसाला इसके अंदर भरा हुआ है। तो आप ज़रूर से ये सब्ज़ी बनाएं, मुझे पक्का यकीन है कि आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी और आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। और जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें तो प्लीज़ अपनी फीडबैक भी मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। तो आप देखिए नॉर्मल से टिंडे भी देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं, किसी शाही सब्जी से ये कम नहीं लग रहे हैं। तो इस तरह सिंपल सी चीज़ों के साथ हम इस सिंपल सी सब्जी को कितना ज़्यादा टेस्टी बना सकते हैं। तो यदि आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी का बटन ज़रूर दबाएं। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।